Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं हरे मटर की चाट बनाने जा रही हूँ। सूखी चाट बनाऊँगी, बहुत कम टाइम में चटपटा नाश्ता तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं 500 ग्राम फ्रेश मटर ली हूँ और इसको धो के रख ली हूँ। और इधर मैं दो चम्मच तेल ले रही हूँ। तेल गर्म हो जाएगी तो उसमें एक पिंच हींग रखूँगी। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें। अब इसमें मटर रख देती हूँ और इसे चलाते हुए एक मिनट तक हमें भूनना है। तो मटर को चलाते हुए एक मिनट तक तेल में भूनेंगे। तो देख सकते हैं मटर भून चुकी है। तो अब इसमें चार पाँच चम्मच के लगभग पानी रखूँगी। पानी ज़्यादा नहीं रखना है क्योंकि ये फ्रेश मटर है, इसको कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी। और पानी डाल के कुक करेंगे तो एकदम खिली खिली मटर रहेगी और ग्रीन भी लगेगी, ये कलर इसका चेंज नहीं होगा। और आधी छोटी चम्मच यहाँ काला नमक रख रही हूँ। और अब इन सबको मिक्स करके और ढक के दो मिनट तक इसे कुक करना है। तो दो मिनट के लिए इसे पकने देती हूँ। तो दो मिनट हो गई है, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए मटर कुक हो गई है। अब इसमें थोड़े से मसाले ऐड करूँगी। तो एक चौथाई चम्मच काला नमक ले रही हूँ, उस टाइम में नमक कम रखे थे। और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर रख रही हूँ, थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए, तीखा बनाने के लिए। और अभी इन सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। तो मसाले मिक्स कर ली हूँ। तो अब गैस बंद कर देती हूँ क्योंकि मटर कुक हो गई थी पहले ही। अब इसमें एक चम्मच रख रही हूँ नींबू का रस, एकदम खट्टी चटपटी सी टेस्ट आएगी। और अब इसमें रखूँगी एक चम्मच चाट मसाला और इन सभी को मिक्स कर लेती हूँ। तो अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो देख सकते हैं मटर तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा गार्निशिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया रख रही हूँ, थोड़े से अदरक के लच्छे, और अब रखूँगी घर की बनी हुई आलू भुजिया। बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है आलू भुजिया हरे मटर में। तो शाम के चाय के साथ ये नाश्ता परफेक्ट है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कैसी लगी रेसिपी ये ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।